नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की गई सीटेट दिसंबर 2021 के दिनांक 3 जनवरी 2022 शिफ्ट के पेपर के इन्वायरमेंटल स्टडीज यानी ईवीएस पार्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। सीबीएसई बोर्ड ने सीटेट दिसंबर 2021 में कुल 23 शिफ्टों में ऑनलाइन मोड में परीक्षा का आयोजन किया था, जिसमें से ये तेरहवें शिफ्ट का पेपर है। अगर आप सभी शिफ्टों के पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण सेशन को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से जानवर के आगे का दांत उसकी पूरी जिंदगी बढ़ता रहता है? तो दिए गए विकल्प के अनुसार इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, गिलहरी। दो जानवर ऐसे प्रमुख हैं जैसे कि गिलहरी और चूहा, इनके आगे के दांत लगातार बढ़ते रहते हैं जीवन पर्यंत। इसी वजह से आप देखते होंगे कि चूहे की आदत होती है कि हर चीज को कुतरना, वो कुतरना उसकी मजबूरी है, इसलिए ताकि वो अगर कुतरेगा नहीं तो उसकी दांत घिसेंगे नहीं और वो दांत इतना बढ़ जाएगा कि उसके जबड़े में ही घुस जाएगा। इस वजह से उसकी मजबूरी होती है कि हर समय वो कुछ ना कुछ चीज़ों को कुतर रहा होता है ताकि उसके दांत घिसते रहें और अपेक्षाकृत इतने लंबे ना हो जाए जिससे उसकी असुविधा उसको होने लगे। इसी वजह से जो चूहे होते हैं वो चीज़ों को हमेशा कुतरते रहते हैं। और दिए गए विकल्प में से आपको बताना था कि आगे के दांत किसके जीवन पर्यंत बढ़ते रहते हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, गिलहरी। अगला प्रश्न पूछा गया है, नीचे दिए गए विकल्पों में से मधुमक्खी की सर्वाधिक उपयुक्त विशेषताएं पहचानिए। तो मधुमक्खी के बारे में कुछ विशेषता होती है जिसे आपको जानना बेहद जरूरी है। सबसे पहले इसके बारे में एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो मधुमक्खी के जो छत्ते होते हैं, उस प्रत्येक छत्ते में एक रानी मक्खी होती है, मतलब कि एक मधुमक्खी का छत्ता है तो उसमें एक रानी मक्खी होगी जो अंडे देती है, यानी अंडे देने का काम केवल रानी मक्खी का है। ठीक है, छत्ते में कुछ नर मक्खी भी होते हैं। छत्ते में बहुत सारी आ, काम करने वाली मक्खियां भी होती हैं। ये दिन भर काम करती हैं, शहद के लिए फूलों का रस ढूंढती हैं और जब मक्खी को रस मिल जाता है तो वह एक विशेष प्रकार का नाच करती हैं जिससे दूसरी मक्खियों को पता चल जाता है कि रस कहाँ पर है। ठीक है, वे रस से शहद बनाती हैं। छत्ता बनाने का काम भी इन्हीं का होता है और बच्चों को पालने का भी काम इन्हीं का होता है। ये अगर नहीं होंगी, जो आ, मादा मधुमक्खियां हैं, अगर नहीं होंगी तो ना तो रस बनेगा, ना तो शहद बनेगा और ना ही एक तरीके से छत्ता बनने का काम होगा। ठीक है, तो शहद के बिना छत्ते की सारी मधुमक्खियां जो होती हैं वो भूखी रह जाती हैं और नर मक्खी जो है उसका कोई विशेष कार्य नहीं होता है इस पूरे छत्ते बनाने के प्रक्रिया के दौरान या फिर बच्चे पालने के दौरान या फिर शहद लाने के दौरान। तो इन्हीं सबको ध्यान में रख करके आपको उत्तर देना है। पहला विकल्प दिया गया है केवल रानी मक्खी ही अंडे देती है, ये विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव है। ठीक है, दूसरा देखिए, नर मक्खी की कार्यकर्ता के रूप में कोई विशेष भूमिका नहीं होती है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा देखिए, सभी मादा मक्खी अंडे देती है, तो ये विकल्प गलत है।
क्यों? क्योंकि जो रानी मक्खी है सिर्फ वही अंडे देने का काम करती है, सभी मादा मक्खी अंडा नहीं देती है, तो ये गलत था। चौथा देखिए, कार्यकर-, कार्यकर्ता मक्खी भोजन को खोजती है और उन्हें छत्ते में लेकर के आती है, ये भी बिल्कुल सही जवाब है। यानी कि दिए गए विकल्प में देखिए ए, बी और डी वाला सही उत्तर होगा। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर तीन ए बी डी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, वे व्यक्ति जो वनों में कम से कम 25 वर्षों से रह रहे हैं उनका वन भूमि और उसमें होने वाले उपज पर अधिकार हो जाता है। यह एक्ट किससे लिया गया? तो ये वन एक्ट के अधिकार 2007 से लिया गया है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, झूम खेती है। तो झूम खेती के बारे में जान लीजिए, इसे हम लोग स्लैश एवं बर्न फार्मिंग भी कहते हैं और इसे हिंदी में नाम होता है कर्तन दहन प्रणाली। यानी कि इस प्रणाली के अंतर्गत किसान सबसे पहले क्या करते हैं कि जो जमीन को वो लोग साफ करते हैं। जैसे कि मान लीजिए वन है तो पहले वनों को काट करके जमीन को साफ करेंगे और वहां पर एक तरीके से जो कर्तन है, जो वनों के छोटे-छोटे पार्टिकल होते हैं उनको वो लोग जला देते हैं, जिससे उनको वो जो राख होती है वो एक तरीके से जैविक उर्वरक का काम करती है। ठीक है, इसमें कोई रासायनिक उर्वरक का प्रयोग नहीं किया जाता है और एक जगह पर कुछ समय बाद जब उस जमीन की उर्वरता शक्ति कम हो जाती है तो उस जमीन को छोड़ करके जो कृषक होते हैं वो दूसरे जगह पर चले जाते हैं और वहां की जमीन को साफ करके और फिर से यही प्रोसेस करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि चूंकि रासायनिक उर्वरक तो प्रयोग किए नहीं जा रहे हैं, जैविक तरीके से खेती की जा रही है, तो इसमें उत्पादन कम होता है। तो बेसिकली आपसे यही पूछा गया था कि झूम खेती क्या है, तो ये कर्तन दहन प्रणाली है और अंग्रेजी में इसे स्लैश एंड बर्न फार्मिंग कहते हैं। ऑप्शन नंबर टू देखिए, काट एवं दग्ध खेती, यानी कि सबसे पहले वनों को काटा जाता है और उसको जलाया जाता है। ठीक है, जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स रह जाते हैं उसको जला करके एक तरीके से जैविक खाद के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर टू काट और दग्ध खेती इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, रोनाल्ड रॉस को 1902 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किस शोध करने के लिए मिला था? तो इन्होंने शोध किया था कि जो मलेरिया होता है वो मच्छर से फैलता है। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, इसी के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था सन 1902 में। अगला प्रश्न है, सिंकोना पेड़ के किस भाग का उपयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है? स्क्रीन पर आप सिंकोना ट्री का इमेज देख पा रहे होंगे। इस पेड़ की जो छाल होती है इसका प्रयोग मलेरिया के इलाज में किया जाता है। प्रश्न आपसे पूछा गया था कि सिंकोना पेड़ के किस भाग का उपयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है, तो क्या हो जाएगा उत्तर? ऑप्शन नंबर टू छाल इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, सांप के जहरीले दांतों को क्या कहा जाता है? तो सांप के जहरीले दांतों को विष दंत कहते हैं। ऑप्शन नंबर टू सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से भारत में मिलने वाला कौन सा सांप जहरीला नहीं है?
भारत में जितने भी तरह के सांप पाए जाते हैं उसमें से केवल चार तरह के ही सांप जहरीले होते हैं, जिसमें से पहला है नाग, दूसरा है करैत, तीसरा है दुबोइया और चौथा है अफाई। इसके अलावा इन चार सांपों के अलावा जितने भी सांप की प्रजातियां हैं वो सब जहरीली नहीं होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपसे पूछा गया था कि कौन सा जहरीला नहीं है, तो यहाँ पर देखिए दुबोइया जहरीला होता है तो ये आपका उत्तर नहीं होगा, अफाई भी जहरीला होता है ये भी आपका उत्तर नहीं होगा, और करैत भी जहरीला है ये भी आपका उत्तर नहीं होगा। यानी कि भारतीय शैल अजगर यानी पाइथन जो है ये जहरीला नहीं होता है। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, वर्मी कंपोस्टिंग एक विधि है जिसमें खाद बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो केंचुए का प्रयोग किया जाता है। केंचुए क्या होता है कि मिट्टी को भुरभुरा कर देते हैं जिससे ऑक्सीजन मिट्टी के अंदर तक चला जाता है, और जो केंचुए मिट्टी को खा करके फिर मल त्याग करते हैं तो उस वो भी एक तरीके से खाद का काम करता है, ठीक है। तो वर्मी कंपोस्टिंग में विधि में खाद बनाने के लिए केचुए का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, पश्मीना ऊन किस जानवर से मिलती है? पश्मीना ऊन बकरी जानवर से प्राप्त किया जाता है। आप स्क्रीन पर बकरी का इमेज देख पा रहे होंगे। ये इनके शरीर पर विशेष प्रकार के ये जो एक तरीके से बाल नुमा संरचना है, इसी से पश्मीना ऊन तैयार किया जाता है, ठीक है। तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? आपका उत्तर होगा बकरी। ऑप्शन नंबर तीन बकरी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, अधूरे जले जीवाश्म ईंधन से फैलती है, तो इससे कार्बन मोनोऑक्साइड गैस फैलती है और इसी को दम घोटू गैस भी बोलते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने कोयला जलाया या फिर लकड़ी जलाया, तो आधा ही कोयला जला या फिर आधा ही लकड़ी जला और ऊपर से आपने पानी डाल दिया, तो उस समय जो गैस निकलती है वो कार्बन मोनोऑक्साइड होती है और वो बहुत जहरीली गैस है। ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, पौधे में पानी देने के लिए प्रयुक्त तकनीक जिसमें संकीर्ण नलियों से पानी सीधा पौधे के आधार में दिया जाता है क्या कहलाती है? स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर देखिए पतली पतली संकरी पाइप गई हुई है, इसे ही नलिया कहा गया था, संकरी नलियां, ठीक है। ये जहां भी पौधे लगे हैं देखिए सब जगह ये पाइप गई हुई है और यहाँ पर जहाँ भी, भी पौधे के जड़ हैं वहाँ पर इस पाइप से एक संरचना निकली होती है, मतलब कि एक होल छेद निकला होता है और इस छेद के माध्यम से पानी सिर्फ पौधे के जड़ में ही पहुंचता है, यानी कि पौधे का जो आधार है सिर्फ वहीं पर यहाँ पर छेद होता है जिससे पानी उसके जड़ में पहुंचता है। तो ये पतली पतली संकरी पाइपों के माध्यम से डायरेक्ट पौधे के जड़ में जो पानी पहुंचाई जाती है इसको हम लोग ड्रिप सिंचाई कहते हैं। क्या उत्तर हो जाएगा? ड्रिप सिंचाई, और इसी को अंग्रेजी में ड्रिप इरिगेशन इसका सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर चार देखिए ड्रिप सिंचाई इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्न पौधों में से कौन सा पौधा कीटों को जाल में फंसाता है और खा जाता है?
स्क्रीन पर आप घटपर्णी का इमेज देख पा रहे होंगे। ये घड़े नुमा संरचना होती है और ऊपर एक ढक्कन नुमा संरचना होती है। ये विशेष प्रकार की एक गंध छोड़ती है जिससे छोटे मोटे कीट पतंग और मेढक और छोटे चूहे इसकी तरफ आकर्षित होते हैं। और यहाँ पर जो खुला हुआ पार्ट है इसमें मक्खी जो छोटे मोटे कीट पतंग हैं वो घुस जाते हैं। उसके बाद से ये जो ऊपर वाली संरचना है, जो ढक्कन नुमा संरचना है, वो बंद हो जाती है, जिसकी वजह से इसमें ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और दम घुट करके उस जानवर की मृत्यु हो जाती है। और मृत्यु होने के बाद से उसके पोषक तत्वों को ये घटपर्णी पौधा सोख लेता है, यानी अवशोषित कर लेता है। तो प्रश्न आपसे पूछा गया था कि कौन सा पौधा कीटों को जाल में फंसा करके खा जाता है, तो उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार, घटपर्णी का पौधा इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, वर्षा के पानी को भविष्य में उपयोग करने के लिए संचित करना क्या कहलाता है? तो इसे वर्षा के पानी का संचयन कहते हैं। ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन से रोग मच्छरों से फैलते हैं? तो मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया, ये तीनों जो हैं वो मच्छर से फैलते हैं। लेकिन अगर बात करें निमोनिया की तो ये मच्छर से नहीं फैलता, बल्कि इसके फैलने के लिए जिम्मेदार जो आ, होता है वो मुख्य रूप से बैक्टीरिया या फिर वायरस होता है। और कम आमतौर पर फफूंद और परजीवी के द्वारा भी आ, ये एक तरीके से फैलता है। तो निमोनिया जो है वो मच्छरों से नहीं फैलता है। प्रश्न में पूछा गया था कि मच्छर से कौन कौन बीमारियां फैलती हैं, तो ए, सी और डी इसका सही जवाब हो जाएगा। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर तीन ए, सी और डी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, विद्यार्थी केंद्रित कक्षाएं, जिसे छात्र केंद्रित कक्षा भी बोला जाता है, विद्यार्थियों के सीखने के लिए सहायक वातावरण सुनिश्चित करती हैं। निम्न में से कौन सा इसी बात को प्रस्तावित करता है? तो यहाँ पर पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। पहला दिया गया है, शिक्षक निर्देश देता है तथा विद्यार्थियों से अपेक्षा करता है कि वह उसका पालन एवं अनुशासित रहें। तो यहाँ पर शिक्षक जो निर्देश दे रहा है उसी के अनुरूप कार्य किया जा रहा है, तो ये शिक्षक केंद्रित कक्षा हो गई, ना कि विद्यार्थी केंद्रित। तो पहला तो निगेटिव हो गया, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, शिक्षक पाठ्य पुस्तक पढ़ता है, श्याम पट पर प्रश्न व उत्तर लिखता है, विद्यार्थी उसे लिखने को कहता है। यानी कि जो कुछ भी गतिविधि कर रहा है, पढ़ना लिखना, वो सब कुछ शिक्षक के द्वारा किया जा रहा है और बच्चे निष्क्रिय बैठे हुए हैं और सिर्फ कॉपी में उस ब्लैक बोर्ड से देख करके उतार रहे हैं, उसका उत्तर लिख रहे हैं। तो ये बच्चे निष्क्रिय हैं, ये शिक्षक केंद्रित कक्षा है, ना कि बाल केंद्रित है। तो ये भी निगेटिव हो गया, आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा विकल्प देखिए, कक्षा की गतिविधियों को शिक्षक नियंत्रित करता है और उसमें विद्यार्थियों की भागीदारी कम से कम होती है। तो ये भी निगेटिव है, क्योंकि बच्चा एक्टिवली पार्टिसिपेट ही नहीं कर रहा है, सब कुछ कंट्रोल में है शिक्षक के। जबकि आज हम लोग बात करते हैं बाल केंद्रित शिक्षा, जिसमें बालक मुख्य भूमिका में होता है और उसको स्वतंत्र वातावरण दिया जाता है, ना कि कोई नियंत्रित वातावरण होता है। ठीक है, तो चौथा भी निगेटिव हो गया। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए, शिक्षक ऐसी सीखने की परिस्थिति उपलब्ध कराता है जो विद्यार्थियों को अवसर देती है। ये महत्वपूर्ण है, विद्यार्थियों को अवसर देना यानी कि उनको स्वतंत्र वातावरण में छोड़ देना। साथ ही साथ वे अवलोकन करें, खोज अन्वेषण करें और प्रश्न करें, प्रयोग करें तथा विभिन्न प्रत्ययों को समझ विकसित करें। तो इसमें जो कुछ भी बच्चा कर रहा है अपने आप से कर रहा है, अपने आप से खोज कर रहा है, अन्वेषण कर रहा है। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 बाल केंद्रित शिक्षा को ही एक तरीके से जोड़ देने की बात करती है, जिसमें बच्चे अपने ज्ञान की रचना खुद कर रहे हों। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 संरचनावाद को समर्थन देती है, यानी कि बच्चे अपने ज्ञान की रचना स्वयं करते हैं। और चूंकि यहाँ पर बालक केंद्र में था इसलिए यह विद्यार्थी केंद्रित कक्षा है या फिर बाल केंद्रित कक्षा है। ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, कक्षा पांच के अध्याय दीवार के उस पार में एक शिक्षक आरिफ अपने छात्रों को जो खेल वो खेलते हैं उनके अनुभव साझा करने के लिए कहते हैं। निम्न में से कौन सा उसके प्रयास का सबसे ज़्यादा स्पष्ट करेगा? कहा जा रहा है कि बच्चे जो खेल खेल रहे हैं, टीचर उनसे उनका अनुभव यानी बच्चों का अनुभव बोलने के लिए, कहने के लिए कहता है, बच्चों को कहता है, ठीक है। तो ये कहा जा रहा है कि टीचर के द्वारा जो ये प्रयास किया जा रहा है ये क्या है और कौन सा विकल्प इसको ज़्यादा समर्थन देता है। तो पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। पहला दिया गया खेलों से संबंधित नियम की समझ का विकास। तो यहाँ पर खेल का नियम इंपॉर्टेंट नहीं है, बच्चे को उसका अनुभव साझा करने के लिए दिया जा रहा है, यानी बच्चे को इंटरेक्शन का मौका दिया जा रहा है। तो यहाँ पर खेल का नियम इंपॉर्टेंट नहीं था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, खेलों से संबंधित मूल्यों का विकास। यहाँ पर मूल्यों के विकास के लिए अन्य तरीके हो सकते थे, तो खेलों के माध्यम से मूल्य का विकास नहीं किया जा रहा है, बल्कि बच्चे को इंटरेक्शन करने का मौका दिया जा रहा है, अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका दिया जा रहा है। तो ये भी जो मूल्य था ये भी निगेटिव सेंस में था इस प्रश्न के लिए, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, व्यक्तिगत अनुभव को साझा करने की क्षमता का विकास। ये थोड़ा सा पॉजिटिव है, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पर स्टार लगा रहा हूँ, आगे आपको पता चलेगा क्यों। तीसरा देखिए, कुछ मुद्दों की समझ का विकास, जैसे कि लड़के व लड़कियों के लिए एक जैसे खेल, सभी के लिए समान अवसर और टीम भावना। यहाँ पर देखिए सबसे ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर वर्ड्स हैं, जैसे कि टीम भावना हो गई, समान अवसर की बात किया जा रहा है, साथ ही साथ यहाँ पर लड़के और लड़कियों के समानता की बात की जा रही है। तो यहाँ पर जो चौथा वाला विकल्प था कि व्यक्तिगत अनुभव को साझा करने की क्षमता का विकास, ये पहले से इस तीसरे वाले में इंक्लूडेड है। कैसे? जब लड़के और लड़कियों को एक समान आप अवसर दे रहे हैं, यानी सबको आप मौका दे रहे हैं अपने व्यक्तिगत अनुभव को साझा करने के संदर्भ में, तो यहाँ पर जो चौथा विकल्प था पहले से इंक्लूडेड था तीसरे में, इस वजह से अब जो चौथा विकल्प है वो संकुचित हो जाएगा और ये गलत हो जाएगा, ठीक है। और आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। देखिए यहाँ पर कितने पॉजिटिव साइंस हैं। समान अवसर यानी कि सब बिना किसी भेदभाव की बात की जा रही है, और साथ ही साथ टीम भावना की बात की जा रही है, यानी लेव वाइगोत्स्की ने बताया था कि बच्चे इंटरेक्शन के माध्यम से ही सीखते हैं और एक समूह में कार्य करके ही सीखते हैं, तो ये पॉजिटिव था, इस वजह से ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी विधि प्राथमिक कक्षाओं में ईवीएस की समझ के लिए सबसे उपयुक्त है?
तो प्राइमरी स्तर की बात की जा रही है कक्षा एक से पाँच स्तर के बच्चों के लिए। तो यहाँ पर देखिए पहला दिया गया व्याख्यान विधि। व्याख्या बच्चों के लिए निगेटिव सेंस में होता है क्योंकि बच्चों को खेल के माध्यम से बताना है, उनकी सहभागिता लेते हुए बताना है। जबकि व्याख्या में क्या होता है, टीचर आता है कक्षा में लेक्चर देकर के चला जाता है, इसमें बच्चे एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं, बल्कि बच्चे निष्क्रिय बने रहते हैं। इस वजह से व्याख्यान विधि निगेटिव होगा प्राइमरी स्तर के लिए। दूसरा देखिए कहा जा रहा है चौक एवं टॉक विधि, यानी कि ब्लैक बोर्ड पर चौक के माध्यम से कुछ लिखने की बात की जा रही है और बात करने की बात की जा रही है। तो ये भी आपका उत्तर नहीं होगा, आगे आपको पता चलेगा क्यों। चौथा देखिए जग एवं मग पद्धति, ये भी आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर तीन देखिए जांच आधारित शिक्षण, इसको अंग्रेजी में इंक्वायरी बेस्ड टीचिंग कहा जाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि देखिए बच्चों से कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं उसके पूर्व अनुभव के बारे में जानने के संदर्भ में। तो यहाँ पर बच्चे से जब प्रश्न पूछा जाएगा तो टीचर को ज्ञात हो जाएगा कि बच्चा कितना जानता है, उसके बाद से उसको जोड़ करके, उसके पूर्व अनुभव को जोड़ करके आगे की शिक्षा उसको दी जाती है। तो यही होता है जांच आधारित शिक्षण, और ये प्राइमरी में सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट होता है क्योंकि इससे बच्चे इंटरेक्टिव भी बनते हैं, कक्षा में सहभागिता भी दिखा पाते हैं। साथ ही साथ बच्चों से जब प्रश्न पूछा जाता है और बच्चों को प्रश्न पूछने का मौका दिया जाता है तो बच्चे उसमें रुचि लेने लगते हैं और अपने आप को परिवेश का हिस्सा समझने लगते हैं, जिसकी वजह से, रुचि की वजह से उसमें इंटरनल मोटिवेशन जनरेट होगा और उसकी वजह से उनका जो अधिगम होगा वो अर्थपूर्ण करने में सक्षम हो पाते हैं। तो ऑप्शन नंबर तीन पॉजिटिव था, यही आपका सही जवाब हो जाएगा। दूसरे वाले विकल्प में मैंने आपको कहा था कि ये उत्तर नहीं होगा, लेकिन आपको लग रहा होगा कि ये टॉक विधि की वजह से ये पॉजिटिव लग रहा होगा। टॉक मतलब क्या होता है, बात करना। तो ये देखिए बात क्या होता है, वन वे भी हो सकता है। मान लीजिए केवल टीचर ही बात कर रहा है बच्चों से और बच्चे निष्क्रिय हैं तो भी तो ये टॉक विधि होगा। लेकिन अगर बात करें जांच आधारित शिक्षण में तो निश्चित तौर पर जब आप प्रश्न पूछेंगे बच्चों से तो बच्चा भी इंटरैक्टिव होगा, बच्चा भी बोल रहा होगा। यानी कि टॉक विधि से ज़्यादा अप्रोप्रिएट जांच आधारित शिक्षण है, क्योंकि टॉक विधि में हो सकता है कि वन वे कम्युनिकेशन हो, केवल टीचर बोल रहा हो, लेकिन जांच आधारित शिक्षण में जब आप प्रश्न पूछेंगे तो जाहिर सी बात है बच्चा बोलेगा ही बोलेगा, यानी कि ये टू वे कम्युनिकेशन है, ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट हो जाएगा और ये कम अप्रोप्रिएट है। इस वजह से ऑप्शन नंबर तीन सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, ईवीएस के शिक्षण में क्षेत्रीय भ्रमण महत्वपूर्ण है, निम्न में से कौन सा विकल्प इस प्रकार के भ्रमण के लिए सही है? पॉजिटिव सेंस में आपसे पूछा गया है। चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। दिया गया है अपनी पसंद की किसी जगह पर जाना। तो पसंद की जगह पर जाना इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि शैक्षणिक जो भ्रमण होते हैं उसका कुछ नियम होता है कि जो चीज़ें बच्चे के शिक्षण से जुड़ी हुई होंगी आप उसी जगह पर तो ले जाएंगे, आप किसी ऐसे जगह पर थोड़ी ले जाएंगे जहां पर बच्चे को सीखने के लिए कुछ होगा ही नहीं। तो ये अपनी पसंद की जगह नहीं होती है, बल्कि जहां पर बच्चों को कुछ सीखने का अवसर मिले उसके संदर्भ से जुड़ा हुआ हो वहां पर जाना चाहिए। तो ये निगेटिव हो गया। दूसरा हो गया किसी नज़दीक स्थान पर जाना, तो ये भी निगेटिव है। क्यों? क्योंकि कोई भी नज़दीक स्थान आपके बगल में होगा, विद्यालय के बगल में होगा, उस पर थोड़ी चले जाएंगे जहां पर बच्चे को कुछ सीखने का मौका ही नहीं मिल रहा है। तो जो कॉन्टेक्स्ट बच्चे को सिखाना चाह रहा है टीचर, उसी के संदर्भ से जुड़े हुए प्लेस पर तो आप जाएंगे, तो भले ही वो आपके नज़दीक क्यों ना हो, आप वहां पर नहीं जाना चाहेंगे क्योंकि आपके कॉन्टेक्स्ट से संबंधित वो प्लेस नहीं था। ये निगेटिव है, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा विकल्प देखिए, किसी दूर दराज व परिचित स्थान पर जाना। तो यहां पर देखिए बच्चे प्राइमरी स्तर के हैं, उनको आप ऐसा नहीं है कि यूपी से केरल ले जाएंगे शैक्षणिक भ्रमण करने के लिए। जाहिर सी बात है आप नज़दीक के ही स्थान पर ले जाएंगे और जो उसके कॉन्टेक्स्ट से जुड़ा हो, जो उसके संदर्भ से जुड़ा हो, ठीक है। तो ये भी निगेटिव हो गया, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक देखिए, पूर्व योजना तथा प्रतिपुष्टि क्रियाकलाप के साथ स्कूल के नज़दीक किसी स्थान पर जाना। तो ये सबसे ज़्यादा जरूर अप्रोप्रिएट है। कैसे देखिए, पूर्व योजना कहने का मतलब कि जो कॉन्टेक्स्ट बच्चे को पढ़ाया जा रहा होगा उससे संबंधित किसी स्थान पर जाने के लिए पहले से योजना बनाई गई है, प्लानिंग बनाई गई है। साथ ही साथ प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक लिया गया है बच्चों से, टीचर्स से कि यहाँ पर जाना क्या अप्रोप्रिएट हो सकता है, और साथ ही साथ क्रियाकलाप के साथ वहाँ पर एक तरीके से बच्चों को शैक्षिक भ्रमण के लिए ले जाया जा रहा है। तो ये सबसे ज़्यादा पॉजिटिव था और यही आपका उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, एक ईवीएस की कक्षा को एक खुशगवार कक्षा होना चाहिए, इस संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? पॉजिटिव सेंस में आपसे पूछा गया है। पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। पहला दिया गया, शिक्षक कक्षा में खुश रहती है और विद्यार्थी उनके निर्देशों का खुशी खुशी पालन करते हैं। तो यहाँ पर टीचर के खुश रहने से इंपॉर्टेंट नहीं है। आज हम लोग बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं तो जाहिर सी बात है बालक खुश होना चाहिए। बालक को, को खुश करने का मतलब ऐसा नहीं है कि बालक को आप टॉफी देंगे, चॉकलेट देंगे, खिलौने देंगे, बल्कि जो कॉन्सेप्ट आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं उसमें बालक रुचि ले रहा हो, ये खुशी का मतलब है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर टीचर खुश रह रहा है या फिर दुखी रह रहा है वो इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर टीचर की बात की गई थी, इस वजह से ये विकल्प निगेटिव हो गया। दूसरा देखिए, सख्त अनुशासन। सख्त अनुशासन हमेशा निगेटिव वर्ड होता है, क्योंकि आप बच्चों को डंडा दिखा करके उनको अनुशासन में नहीं रख सकते। आज हम लोग स्व अनुशासन की बात करते हैं, यानी बच्चा खुद से अनुशासित होता है, और सख्त अनुशासन हमेशा निगेटिव सेंस में होता है, कभी भी आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, सुनिश्चित करना कि वे पुस्तक को पढ़ें और बेहतर समझ के लिए पाठ्य विषय को रेखांकित करें। तो यहाँ पर यह विकल्प बिल्कुल संकुचित है, केवल पुस्तक को पढ़ना और जो पाठ्य विषय है उसको रेखांकित करना यानी अंडरलाइन करने की बात कर रहा है, तो ये तो बिल्कुल ही निगेटिव है क्योंकि बहुत ज़्यादा संकुचित है, आपका उत्तर कभी होगा ही नहीं। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए, अवलोकन, अन्वेषण, प्रश्न पूछना एवं क्रियाकलाप करना। देखिए ये सभी जो यहाँ पर मैं गोला घेरा हुआ हूँ तीसरे विकल्प में, सब पॉजिटिव सेंस में। अवलोकन करना मतलब कि चीज़ों को देख रहा होगा बच्चा, साथ ही साथ अन्वेषण करने का मतलब कि उसको स्वतंत्र वातावरण दिया गया है अपने ज्ञान की रचना करने के लिए, खुद खोज करने के संदर्भ में। प्रश्न पूछना मतलब कि अपनी जिज्ञासाओं को शांत करने के लिए वो टीचर से प्रश्न पूछ रहा होगा, साथ ही साथ क्रियाकलाप में वो एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है। तो ये सब जब इन्वायरमेंट बच्चे को दिया जाएगा तो बच्चा उसमें रुचि ले रहा होगा, और जब रुचि ले रहा होगा तो जाहिर सी बात है खुशी का माहौल होगा, यानी कि वह उस पूरे इन्वायरमेंट को एंजॉय कर रहा होगा। और यही यहाँ पर इसके कहने का मतलब था कि ईवीएस की एक कक्षा को खुशगवार होना चाहिए, यानी बच्चा जिसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करे, खुद से इंटरनली मोटिवेट होकर के प्रश्न पूछे, अपने ज्ञान की रचना करने के लिए खोज करे, अन्वेषण करे, अवलोकन करे, ये सब कुछ पॉजिटिव सेंस में था, इस वजह से विकल्प नंबर तीन सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, बच्चों में विश्लेषणात्मक विचार विकसित करने के लिए वंश वृक्ष एक उपयोगी उपकरण है।
तो इसको सपोर्ट करने वाला कौन सा विकल्प सही होगा आपसे पूछा जा रहा है। देखिए वंश वृक्ष को अंग्रेजी में फैमिली ट्री कहते हैं। फैमिली ट्री मतलब कि जैसे कि आपके पीछे के जो पीढ़ियां आ रही हैं उनको एक ट्री के फॉर्म में दिखाना। जैसे कि मान लीजिए आपके दादा के दादा के दादा, यहाँ पर मान लीजिए आपके दादा के दादा के दादा, यहाँ पर मैं डिनोट कर रहा हूँ, उसके बाद से उनके पुत्र हुए होंगे, उसके बाद से उनके पुत्र हुए होंगे, उसके बाद से आ, आपके पिता हुए होंगे, उसके बाद से आपका जन्म हुआ होगा। यानी कई पीढ़ियां इस प्रकार से ट्री के फॉर्म में, और यहाँ से ये पुत्र हुए तो उसके बाद से इनके बेटे हुए होंगे, इनके बेटे हुए होंगे, इनके बेटे हुए होंगे, उनके फिर भाई बहन भी होंगे। इस प्रकार से फैमिली ट्री के बारे में बात की जा रही है। तो यहाँ पर देख लीजिए, पहला विकल्प अगर देखा जाए तो पहला विकल्प कहा जा रहा है कि यह संयुक्त परिवार एवं उनके संबंधों के बारे में है। संयुक्त परिवार में आपके दादा दादी और आपके पिता की पूरी परिवार के साथ साथ अगर आपके चाचा हैं तो उनको भी लिया जाता है, ठीक है। यानी कि दादा दादी और आपका पूरा परिवार, मतलब आपके पिता और आपके भाई बहन वो मिल करके होते हैं। तो ये वंश वृक्ष का मतलब सिर्फ इतना नहीं है कि आपके दादा दादी, बल्कि इसके पहले की जो पीढ़ियां चली आ रही हैं उसको ट्री के फॉर्म में दिखाना। तो ये संयुक्त परिवार तक केवल सीमित रह रहा था, यानी कि दादा दादी तक ही सीमित है। तो ये विकल्प निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा विकल्प देखिए, मैं पहले भी बोल चुका हूं, जहां भी आपको केवल वर्ड दिख गया वो विकल्प कभी भी आपका सही नहीं होगा। तो दूसरा और तीसरा तो आपको विचार करना ही नहीं है, आपका ऐसे ही गलत हो गया। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए क्या कहा जा रहा है, यह अनेक पीढ़ियों अनेक पीढ़ियों से परिवार के सदस्यों के आपसी संबंधों के बारे में है। तो जो फैमिली ट्री होता है वो सिर्फ दादा दादी यानी संयुक्त परिवार तक सीमित नहीं है, बल्कि उनके पहले दादा के जो पिता थे, उनके पिता थे, उनके पिता थे, ये फैमिली ट्री ये रिप्रेजेंट करता है, यानी अनेक पीढ़ियों के परिवार के सदस्यों के आपसी संबंधों के बारे में बताता है। ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, ईवीएस में आकलन का संकेतक है। आकलन यानी कि मूल्यांकन करने के संदर्भ में है। तो चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। दिया गया है सूची बनाना। सूची बनाना मतलब कि एक लिस्ट बनाने की बात की जा रही है, तो केवल आप लिस्ट बना करके थोड़ी आकलन कर पाएंगे। मान लीजिए कक्षा में बच्चों के नाम का भी लिस्ट है तो वो भी लिस्ट है, सूची बनाना उसे भी कहेंगे। तो क्या इससे बच्चे आकलित हो पाएंगे, मूल्यांकन उसका हो पाएगा? नहीं हो पाएगा, ये निगेटिव था। तीसरा देखिए कथन देना। कथन यानी कि स्टेटमेंट की बात की जा रही है। किसी बच्चे को आप स्टेटमेंट कोई बोल रहे हैं, वहां से कोई भी उसका उत्तर नहीं मिल रहा है, क्योंकि आपने केवल स्टेटमेंट बोलने के लिए कहा गया है विकल्प में। तो ये वन वे कम्युनिकेशन है, ये निगेटिव है, क्योंकि जब तक बच्चा कुछ बोलेगा नहीं, जब तक कुछ जवाब नहीं देगा, तब तक आप उसका मूल्यांकन कैसे कर पाएंगे। तो ये भी निगेटिव हो गया। दूसरा देखिए स्मरण करना, याद करना, रटना, स्मरण करना, ये सभी निगेटिव सेंस में होते हैं। आप चीज़ों को रट करके नहीं बताना है, बल्कि एनसीएफ 2005 और राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 2020, दोनों बच्चे को ज्ञान के लिए सक्रिय विद्यार्थी के रूप में देखती है, ना कि याद करने के संदर्भ में। तो ये निगेटिव था, रटना याद करना, ये सभी निगेटिव वर्ड होते हैं, कभी भी आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक, चर्चा करना। देखिए एज ए टीचर जब आप बच्चों से चर्चा करेंगे तभी तो आप उसका मूल्यांकन कर पाएंगे किसी कॉन्सेप्ट के बारे में बच्चा कितना जानता है। मान लीजिए आप प्रश्न पूछे, अब उसका जवाब उसने दिया, यानी आप उस विषय पर चर्चा विमर्श कर रहे हैं, बच्चे से इंटरेक्शन कर रहे हैं। इंटरेक्शन के माध्यम से बच्चों का आकलन किया जा सकता है, मूल्यांकन किया जा सकता है कि बच्चा ईवीएस में कितना जानता है। तो ऑप्शन नंबर एक पॉजिटिव था, यही इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, कक्षा तीन के विषय मानचित्रण के अंतर्गत कौन सा क्रियाकलाप छात्रों के लिए सबसे उपयुक्त होगा। मानचित्रण को अंग्रेजी में मैपिंग कहा जाता है। मैपिंग को दूसरा एक और हिंदी में इसका अर्थ होता है पता लगाना। तो यहाँ पर देख लीजिए, पहले विकल्प की अगर बात करें तो कहा जा रहा है कि बच्चों से यानी उनसे अपने घर का रेखा चित्र बनाने को कहना। घर यहाँ पर बिल्कुल स्थिर है, घर थोड़ी जा रहा है, तो घर जो है वो बिल्कुल स्टेबल है और उसका रेखा चित्र बनाने की बात की गई है। तीसरा देखिए, उनसे अपनी कक्षा का चित्र बनाने के लिए कहना, कक्षा भी बिल्कुल अपनी जगह पर स्टेबल है। और चौथा विकल्प देखिए, उनसे आस पड़ोस का रेखा चित्र बनाने के लिए कहना, यह भी बिल्कुल स्टेबल है, यानी कि बच्चे को इसमें मूवमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर बात करें ऑप्शन नंबर दो की, देखिए उनसे उनके घर से स्कूल का रास्ता, घर से स्कूल का रास्ता अंकित करने के लिए कहना। यहाँ पर आप कहेंगे कि ये रास्ता भी तो स्टेबल है अपनी जगह पे, बिल्कुल सही बात है, रास्ता भी स्टेबल है, लेकिन यहाँ पर क्या है, एक डायरेक्शन को आप इंडिकेट करेंगे कि घर से जब बच्चा निकलेगा तो किस डायरेक्शन में जाएगा स्कूल के लिए। तो यहाँ पर मानचित्रण यानी पता लगाने के सेंस में यहाँ पर प्रश्न पूछा गया था, यानी कि किसी ना किसी डायरेक्शन में ही तो आप दिखाएंगे अपने घर से स्कूल का रास्ता, तो ये पता लगाने के सेंस में, इस वजह से ऑप्शन नंबर टू सही जवाब हो जाएगा। और बाकी के जो, अगर मान लीजिए इनकेस आपको इसका उत्तर नहीं भी पता होता तो भी आप देख सकते थे कि इन चारों में अलग कौन सा है, जो अलग होगा वही आपका उत्तर होगा। तो पहला, तीसरा और चौथा यहाँ पर स्टेबल यानी कि इसमें कोई भी डायरेक्शन या फिर पता लगाने जैसा सेंस नहीं आ रहा था, लेकिन ऑप्शन नंबर टू में एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही आप रास्ता दिखाएंगे कि आपके घर से आपके विद्यालय का रास्ता किस डायरेक्शन में। तो चूंकि यहाँ पर मूवमेंट की बात आ रही थी इस वजह से ये अलग था और इसी वजह से यही आपका सही उत्तर हो जाएगा, विकल्प नंबर दो सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया है, एक शिक्षक को कक्षा एक के विद्यार्थियों को पशु का उपथीम पढ़ाना है, निम्न में से कौन सी युक्ति इस विषय को विद्यार्थियों तक संपादित करने के लिए सबसे उपयुक्त होगी? पॉजिटिव सेंस में आपसे पूछा गया है। देखिए पशु उपथीम बताने के लिए बच्चों को वो वाला विकल्प सही होगा जो कि बच्चे को एक्टिवली पार्टिसिपेट करा रहा होगा, साथ ही साथ बच्चे भी उसमें रुचि लेने चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आप बच्चों को बोल दीजिए किसी प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए, तो बच्चा तो इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है लेकिन वो रुचि नहीं लेगा। कोई भी आप बच्चे को उत्तर लिखने के लिए बोलेंगे तो वो बोरिंग चीज़ है बच्चे के लिए। बच्चे प्राइमरी स्तर के हैं, इसमें बच्चे खेल के माध्यम से ही सीखेंगे और जिसमें गतिविधि या फिर एक्टिविटी हो रही होगी उसी के माध्यम से सीखेंगे। यानी बच्चा एक्टिवली पार्टिसिपेट तो कर ही रहा होगा, साथ ही साथ वह उसमें रुचि भी ले रहा होगा, वही विकल्प सही होगा। पहले विकल्प की बात करें तो दिया गया है विद्यार्थियों से कहें कि वे जानवरों की सूची बनाएं। अब यहाँ पर बच्चे को इंस्ट्रक्शन दे दिया गया कि आप जानवरों की सूची बनाइए।
बच्चा इसमें इंटरेस्ट ले रहा है नहीं ले रहा है उसे कोई मतलब नहीं है, बस बच्चे को बोल दिया गया कि आप सूची बनाइए। तो यहाँ पर बच्चों को केंद्र में नहीं रखा गया है, यानी कि उन वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करेगा या नहीं इसकी गारंटी नहीं है। आपने सिर्फ बोल दिया कि आप सूची बनाइए, तो ये निगेटिव सेंस में आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, विद्यार्थियों को जानवरों के नाम बताएं, ये भी निगेटिव है। क्यों निगेटिव है? क्योंकि यह ये वन वे कम्युनिकेशन है, बच्चा इसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। अब विद्यार्थियों को जब आप जानवरों का नाम बताएंगे तो बच्चा इसमें कुछ इंटरेक्शन थोड़ी कर रहा है आपसे, तो ये भी निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, विविध प्रकार के जानवरों के रंगीन चित्र दिखा करके जानवरों के बारे में समझ विकसित करना। देखिए, रंगीन चित्र से बच्चे थोड़े आकर्षित जरूर होंगे, लेकिन बच्चा आ, केवल रंगीन चित्र देख करके जब तक उसको प्रत्यक्ष रूप में उस जानवर को नहीं देखेगा तब तक उसका अधिगम अर्थपूर्ण नहीं होगा। इस वजह से ये भी निगेटिव हो गया, क्योंकि ईवीएस की जो शिक्षा दी जाती है वो बच्चे के परिवेश से जोड़ करके दी जाती है, तो निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। तीसरा एक ही विकल्प बच्चा देखिए क्या कहा जा रहा है, विद्यार्थियों को चिड़ियाघर में भ्रमण पर ले जाकर के प्रत्यक्ष अनुभव देना। अब देखिए, जो चीज़ें प्रत्यक्ष तौर पर बच्चा देख रहा है वो उसके परिवेश का हिस्सा है, और जब आप उससे जोड़ करके बच्चों को जानवर उप थीम के बारे में बताएंगे तो बच्चा अब अर्थपूर्ण तरीके से सीख पाएगा। और चूंकि यहाँ पर भ्रमण किया जा रहा है, यानी बच्चा बच्चों को घूमना भी बहुत रुचिकर लगता है, यानी बच्चा इसमें इंटरेस्ट भी लेगा और एक्टिवली पार्टिसिपेट भी कर रहा है, इस वजह से ये सबसे अप्रोप्रिएट है और यही आपका सही जवाब हो जाएगा। विकल्प नंबर तीन सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, डॉक्टर ब्यूमोंट के प्रयोग विद्यार्थियों को वैज्ञानिकों की भूमिका समझने में सहायता करते हैं। नीचे लिखी वैज्ञानिक विधि का उपयुक्त क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो वैज्ञानिक विधियां जो अपनाई जाती हैं उसके बारे में यहाँ पर दी गई हैं, छह विधियां दी गई हैं या फिर छह स्टेप्स दिए गए हैं और आपको इसको अरेंज करना है। तो देखिए, सबसे पहले हो जाएगा प्रेक्षण करना। प्रेक्षण को अंग्रेजी में ऑब्जर्वेशन कहते हैं, यानी अवलोकन करना। तो सबसे पहले आप चीज़ों को देख रहे होते हैं एज ए साइंटिस्ट, ठीक है। तो सबसे पहले आप प्रेक्षण करेंगे तो ये पहले नंबर पर हो गया। उसके बाद से आ, आप प्रश्न पूछते हैं। प्रेक्षण के बाद से क्या करते हैं, प्रश्न पूछते हैं। यानी कि मान लीजिए जब आप अवलोकन कर लिए और उसके बाद से कुछ आपको आ, खोज करना है, तो जाहिर सी बात है आप अपने आप से प्रश्न पूछ रहे होंगे या फिर जिसके लिए आप खोज कर रहे हैं उसकी क्या रिक्वायरमेंट है उससे प्रश्न पूछ रहे होंगे। तो दूसरे नंबर पर क्या हो जाता है, प्रश्न पूछना, ठीक है। यानी कि जो चीज़ हम खोजने जा रहे हैं जाहिर सी बात है उसके लिए कुछ आपके पास ज़रूरत महसूस हुई होगी तभी तो आप उसकी खोज कर रहे हैं। यानी कि आपकी ज़रूरत क्या है, ये प्रश्न के रूप में आपके सामने आएगा कि मुझे क्या क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए या फिर क्या चीज़ मैं खोज रहा हूँ, ये प्रश्न हो गया, ठीक है। तो दूसरे नंबर पर प्रश्न पूछना हो जाएगा। तीसरे नंबर पर देखिए परिकल्पना प्रस्तावित, ये तीसरे नंबर पर हो जाएगा। यानी कि अब मान लीजिए हमको पता चल गया कि हमें क्या खोज करना है, अब हम हाइपोथेसिस करते हैं, यानी कि परिकल्पना करते हैं कि अगर ये चीज़ ऐसे हुआ तो इसका परिणाम ऐसे होगा, अगर ये चीज़ ये हुआ तो इसका परिणाम इस प्रकार से हो सकता है। तो ये क्या है, ये परिकल्पना प्रस्तावित करना, तो ये तीसरे नंबर पर हो जाएगा। उसके बाद से देखिए परिकल्पना प्रस्तावित करने के बाद से अनुमान हम लोग लगाते हैं। ये पांचवा जो है ये चौथे नंबर पर हो जाएगा। अनुमान कैसे लगाएंगे, जैसे कि हमने हाइपोथेसिस सेट कर दिया कि अगर ये चीज़ हुआ तो ऐसे होगा। अब उसके बाद से ये हाइपोथेसिस था, अब हम लोग अनुमान लगाएंगे कि एक्चुअली मान लीजिए इन इन केस अगर ऐसा हुआ तो इसका क्या परिणाम हो सकता है, ये अनुमान लगाना है, ठीक है। तो ये चौथे नंबर पर हो जाएगा। उसके बाद से देखिए पांचवें नंबर पर हो जाएगा अनुमान का परीक्षण, यानी कि हमने जो अनुमान लगाया था वो वैलिड है अथवा नहीं, तो इसका हम लोग टेस्ट करते हैं, इसी को बोला जाता है अनुमान का परीक्षण। तो ये पांचवें नंबर पर हो जाएगा और पहले नंबर पर हो जाएगा। देखिए सब कुछ हमने कर लिया है, अब क्या करेंगे, जो हमें परिणाम प्राप्त हुआ है उसको रिकॉर्ड तैयार करेंगे, यानी उसको अंकित करेंगे और साथ ही साथ निष्कर्ष फाइनल आउटपुट पर हम लोग पहुंचेंगे। तो ये पहले नंबर पर हो जाएगा, यानी कि हमारा क्रम क्या बना, तो सबसे पहले देखिए सबसे पहले हम लोग प्रेक्षण कर रहे थे यानी छठवां, उसके बाद से प्रेक्षण के बाद से हमने क्या किया था, प्रेक्षण के बाद से हमने प्रश्न पूछा था, यानी कि इसके बाद से तीसरा, उसके बाद से हमने क्या किया था, उसके बाद से हमने परिकल्पना प्रस्तावित किया था, यानी कि दूसरा, उसके बाद से हमने क्या किया था, अनुमान लगाया था, यानी कि पांचवा, पांचवा हो जाएगा, दूसरे के बाद पांचवा हो जाएगा। उसके बाद से हमने क्या किया था, उसके बाद से अनुमान का परीक्षण किया था, यानी कि चौथा हो जाएगा। और अंत में क्या किया था हमने, परिणाम को रिकॉर्ड किया था और फाइनल निष्कर्ष पर पहुंचे थे, यानी एक, यानी आपका क्रम क्या बन गया, छह तीन दो पाँच चार एक आपका सही उत्तर होगा। दिए गए विकल्पों में देखिए ऑप्शन नंबर चार छह तीन दो पाँच चार एक इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, विद्यार्थियों को जैव विविधता का अनुभव देने के लिए कौन सी युक्ति ठीक है, पॉजिटिव सेंस में आपसे पूछा गया है। तो यहां पर देख लीजिए जैव विविधता के बारे में बच्चों को बताना है, तो यहां पर वही विकल्प आपका सही होगा जिसमें बच्चे प्रत्यक्ष तौर पर भाग ले रहे होंगे और प्रत्यक्ष तौर पर चीजों को देख रहे होंगे। तो यहां पर विकल्प नंबर तीन देखिए, पक्षी अभ्यारण्य में अवलोकन के लिए ले जाना, यानी कि ये एक तरीके से शैक्षिक भ्रमण से संबंधित है और बच्चे भ्रमण के लिए उत्सुक रहते हैं, यानी कि रुचि भी लेंगे और प्रत्यक्ष तौर पर जब बच्चे इसे देख रहे होंगे तो निश्चित तौर पर इनका अधिगम जो होगा वो अर्थपूर्ण हो सकता है। तो ये बिल्कुल पॉजिटिव था। अन्य विकल्पों पर एक बार चर्चा कर लेते हैं। पहला दिया गया है पक्षियों प्रजाति संबंधी पुस्तकें व लेख पढ़ने के लिए देना। तो बच्चे खेल के माध्यम से ही सीखेंगे, जब तक बच्चा वैसे ही बोरिंग तरीके से आप बुक दे देंगे तो वो पढ़ नहीं पाएगा, वो समझ नहीं पाएगा, तो ये निगेटिव हो गया, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, प्रवासी पक्षियों के बारे में विभिन्न लघु चलचित्र दिखाना, चलचित्र यानी कि वीडियो दिखाने की बात की जा रही है, ये थोड़ा पॉजिटिव जरूर है लेकिन निगेटिव होगा तीसरे के सेंस में। क्यों? क्योंकि तीसरा इससे ज़्यादा पॉजिटिव था, क्योंकि बच्चा जब एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है, इंटरेक्शन भी करेगा, जब अवलोकन करेगा तो निश्चित तौर पर उसमें कई और कौशल विकसित होंगे, तो ये पॉजिटिव था। और इसके कंडीशन में जो दूसरा था वो कम अप्रोप्रिएट है, इस वजह से गलत हो गया। चौथा देखिए, विलुप्त पक्षियों के विभिन्न वार्ता व भाषण देना, यानी कि विलुप्त पक्षियों पर विभिन्न वार्ता एवं भाषण देना।
आज हम लोग जैव विविधता की बात कर रहे हैं, इसमें विलुप्त प्राय प्राणी के साथ साथ जो विलुप्त नहीं हुए हैं उनकी भी बात होती है, तो और विकल्प केवल विलुप्त पक्षियों के बारे में बात कर रहा है, यानी कि ये निगे, एक तरीके से संकुचित था, संकुचित था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, आदित्य एक होनहार विद्यार्थी है, यानी कि प्रतिभाशाली विद्यार्थी है, उसे लगता है कि उसकी कक्षा के शिक्षक उसकी जिज्ञासा की पूर्ति के लिए कार्य करें, उसके शिक्षक को किस प्रकार से हस्तक्षेप करने की आवश्यकता है। तो पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। पहला दिया गया है उसे अतिरिक्त समय देना, ये निगेटिव सेंस में, क्यों? क्योंकि मान लीजिए चार पाँच छः घंटे बच्चे को विद्यालय में टीचर समय दे रहा है, तो कि अब पॉसिबली प्रैक्टिकली पॉसिबल थोड़ी है कि बच्चे को दिन भर ही समय दे दिया जाए। टीचर के अपने भी कुछ पर्सनल रिक्वायरमेंट्स हो सकते हैं, पर्सनल कुछ काम हो सकते हैं, तो अतिरिक्त समय देना यहाँ पर निगेटिव सेंस में होगा, उत्तर नहीं होगा, ठीक है। दूसरा देखिए, उसे अधिक स्नेह देना। अब बच्चे को अगर आप बहुत ज़्यादा फेवर फेवर करने लगेंगे कक्षा में, तो दूसरे छात्र इससे हीन भावना का शिकार हो जाएंगे कि वो बच्चा प्रतिभाशाली है इसलिए टीचर उसका फेवर कर रहे हैं, उसे स्नेह दे रहे हैं, और मैं कम सीख पा रहा हूँ, मैं कम पढ़ा लिखा हूँ, कम मतलब मैं कम तेज हूँ, तो मुझे टीचर ध्यान नहीं दे रहे हैं। तो इससे बच्चे क्या होते हैं कि हीन भावना का शिकार होने लगते हैं और धीरे धीरे उनमें मोटिवेशन खत्म होगा और वो पढ़ाई के प्रति रुचि नहीं लेते हैं। तो ये दूसरे बच्चों के लिए हानिकारक हो सकता है, इस वजह से ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। क्योंकि एज ए टीचर आपको सभी बच्चों को साथ लेकर के चलना है, जो केवल प्रतिभाशाली, ऐसा थोड़ी है कि आप उसी पर केवल ध्यान देंगे। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, उसे कक्षा के नेतृत्व के लिए अतिरिक्त दायित्व देना चाहिए। देखिए अब बच्चा प्रतिभाशाली है, इसलिए उसको ऐसे कामों में ना लगा दिया जाए कि वो जो प्रतिभा जो उसका था वो दब जाए। अब बच्चे को कक्षा के नेतृत्व के लिए अगर अतिरिक्त दायित्व दे देंगे, दे देंगे तो निश्चित तौर पर बच्चे की अपनी प्रतिभा धीरे धीरे कम होने लगेगी, ठीक है। और यहाँ पर एक तरीके से जब बच्चे को अतिरिक्त नेतृत्व के लिए काम देते हैं आप, तो जाहिर सी बात है उसकी प्रतिभा थोड़ी डाउन होगी। अतिरिक्त नेतृत्व उस बच्चे को दिया जाता है जो कि बहुत क्रियाशील है, यानी कि जिसकी वजह से पूरा कक्षा प्रभावित हो रहा है, पूरा कक्षा डिस्टर्ब हो रहा है, तो उस बच्चे को आप अतिरिक्त अवसर दे देते हैं, अतिरिक्त दायित्व दे देते हैं ताकि वो उसी काम में बिजी रहे। जैसे कि कक्षा में जो मॉनिटर बनाया जाता है वो उसी बच्चे को बनाया जाता है जो बहुत ज़्यादा क्रियाशील है, यानी कि बहुत ज़्यादा क्लास को डिस्टर्ब कर रहा था। अब उसको आप जिम्मेदारी दे दीजिए कि पूरे क्लास को आपको शांत कराना है, तो वो क्या करेगा, वो अब डिस्टर्ब ना करके पूरी कक्षा को शांत कराने में बिजी हो जाएगा, यानी कि अब पूरी कक्षा को वो डिस्टर्ब नहीं करेगा। तो अतिरिक्त जो दायित्व दिया जाता है वो अति क्रियाशील को दिया जाता है। ये बालक अति क्रियाशील नहीं है बल्कि अति प्रतिभाशाली है, दोनों में बहुत अंतर है। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, उसके कुछ विशिष्ट शिक्षण सामग्री का उपयोग करना, यानी कि अब बच्चा बहुत ज़्यादा प्रतिभाशाली है, यानी कि अपने सिलेबस अपने करिकुलम से ज़्यादा वो सीखने की इच्छा है, तो अब एज ए टीचर आपको ये चाहिए कि उसके लिए कुछ विशिष्ट शिक्षण सामग्री अलग से प्रोवाइड किया जाए ताकि वह उसकी जिज्ञासा को आप शांत कर सकें, उसकी उत्सुकता को और ज़्यादा बढ़ाया जा सके। तो ये सबसे ज़्यादा पॉजिटिव था और यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, इनमें से क्या पर्यावरण अध्ययन का भाग है? तो ईवीएस को हम लोग विज्ञान और सामाजिक विज्ञान साथ ही ईवीएस के साथ इंटीग्रेट करके, एकीकृत करके पढ़ते हैं। तो ऑप्शन नंबर एक देखिए, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा से संबंधित मुद्दे और सरोकार। ये विकल्प पॉजिटिव था और यही आपका उत्तर होगा। कैसे देखिए, हम लोग ईवीएस में बच्चे के परिवेश से जोड़ करके बताते हैं। बच्चे का परिवेश मतलब उसने अपने आसपास में जो कुछ भी देखा है उसका अनुभव ही उसका परिवेश है, ठीक है। तो बच्चा जब जन्म लेता है और जन्म से लेकर के जब विद्यालय जाता है तब तक वह अपने परिवार में देखता है कि सब लोग अपने रोज सुबह उठ करके शौच जाते हैं, शौच से आने के बाद से नहाते हैं, यानी कि अपने शरीर को साफ रखते हैं। यानी कि शरीर को साफ क्यों रखा जाता है? ताकि वह बीमारी से ग्रसित ना हो जाए। अपने नाखून को आप छोटे रखते हैं, शौच से आने के बाद से साबुन का प्रयोग करते हैं, हाथ को अच्छी तरीके से धुलते हैं। ये इसलिए किया जाता है ताकि बीमारियां हमारे पास ना आ सके और बीमारियों से हम बचे रहें, गंदगी ना फैलाएं, इस वजह से। तो ये क्या है, गंदगी की वजह से बीमारियां आती हैं, ये विज्ञान का पार्ट था और इसको बच्चे को ईवीएस से एकीकृत करके पढ़ाया गया, उसके परिवेश से जोड़ करके पढ़ाया गया। यानी कि ऑप्शन नंबर एक विज्ञान और सामाजिक विज्ञान, पर्यावरण शिक्षा से संबंधित मुद्दे और सरोकार, इसका बिल्कुल सही विकल्प होगा और यही इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, धीमी गति से सीखने वाले विद्यार्थी के लिए पर्यावरण अध्ययन में सीखने सिखाने के लिए नाटक एक उत्तम विधा मानी जाती है, कौन सा कारण नाटक चुनने के लिए सबसे उचित है? तो पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। पहला दिया गया है पारंपरिक नाटकीय विधाएं बालक के लिए विषय वस्तु से उसे जोड़ने में सरल है। जाहिर सी बात है, जब बच्चा प्रत्यक्ष तौर पर नाटक देख रहा होगा, किसी कॉन्सेप्ट को समझने के लिए विभिन्न कैरेक्टर्स के माध्यम से उसको समझने की कोशिश कर रहा होगा, तो वो उसमें रुचि लेगा। अब जब रुचि लेगा तो उसमें इंटरनल मोटिवेशन जनरेट होगा और उसकी वजह से उसका अधिगम जो है वो अर्थपूर्ण किया जा सकता है। तो पहला बिल्कुल पॉजिटिव था। दूसरा देखिए क्या कहा जा रहा है, पारस्परिक क्रिया के नाटक उनकी स्मृति में अधिक समय तक रहते हैं। यहाँ पर देखिए स्मृति को आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा निगेटिव सेंस में। यहाँ पर स्मृति का मतलब यह है इस सेंस में, जैसे देखिए स्मृति को आपको लग रहा होगा कि याद करना रटने जैसे सेंस में आया हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है। स्मृति का मतलब यह है कि जैसे आप पिक्चर कोई देखते हैं, मान लीजिए मूवी आपने देखा, केजीएफ आपने देखा, केजीएफ टू, तो उसके सीन्स आपके मन में क्यों अभी तक बरकरार हैं? क्योंकि आपने उसमें रुचि लिया था। तो यही कहा जा रहा है कि जब बच्चे नाटक को देखते हैं और उसमें रुचि लेते हैं तो उसके थीम को, उसके द्वारा बताए गए कॉन्सेप्ट को बच्चे ज़्यादा समय तक अपने माइंड में रख पाते हैं। क्यों? क्योंकि बच्चे ने रुचि लिया था। तो ये स्मृति इस सेंस में आया हुआ है कि बच्चों को कॉन्सेप्ट ज़्यादा समय तक उसके माइंड में रहे, इसलिए नाटक कराना चाहिए। तो ये तो बिल्कुल पॉजिटिव है, क्योंकि बच्चे जिसमें रुचि लेंगे, आप क्यों गाना जल्दी सीख जाते हैं, क्यों पिक्चर की सीन्स आपको सालों साल याद रहते हैं, क्यों? क्योंकि आपने उसमें रुचि लिया था, आपको इंटरेस्ट था, इस वजह से वो आपकी स्मृति में बना रहता है। तो यहाँ पर स्मृति पॉजिटिव सेंस में है और इसलिए यह भी विकल्प सही होगा। तीसरा देखिए कहा जा रहा है कि सीधी धीमी गति से सीखने वाले विद्यार्थी अभिनय पसंद करते हैं।
तो इसका कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है कि जो धीमी गति से बच्चा सीख रहा है वो अभिनय पसंद करेगा ही करेगा। ये एक तरीके से हाइपोथेटिकल विकल्प है, यानी कि परिकल्पना पर आधारित है कि ऐसा हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो हम इसको 100% सही थोड़ी मानेंगे, जब श्योर नहीं है तो 100% सही थोड़ी मान करके चलेंगे। 50% चांसेस भी हैं कि अभिनय पसंद ना करे, तो इसको हम लोग गलत मान करके चलेंगे। क्यों? क्योंकि 100% श्योर नहीं था, इस वजह से हम लोग गलत मानेंगे। यानी कि ए और बी केवल विकल्प सही है। ऑप्शन नंबर एक देखिए, ए और बी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक विद्यार्थियों को किसमें सहायता करती है? पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। पहला विकल्प दिया गया है पर्यावरण अध्ययन विषय के मुद्दों और सरोकारों को याद करने में। रटना, याद करना, ये सभी हमेशा निगेटिव होता है। बाकी आपको विकल्प पर विचार ही नहीं करना है, क्योंकि प्रश्न जो है वो पॉजिटिव सेंस में पूछा गया है और याद करना, रटना, ये सभी हमेशा निगेटिव सेंस में होते हैं, कभी भी आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, पर्यावरण अध्ययन विषय के मुद्दों और सरोकार की व्याख्या करने में, ये भी निगेटिव है। क्यों? क्योंकि बच्चे प्राइमरी स्तर के हैं, वहां पर बच्चों को खेल के माध्यम से ही सिखाया जाता है। व्याख्या जो होता है, यानी कि कक्षा में टीचर आकर के व्याख्या दे करके चला गया, तो इससे बच्चे इंटरेक्ट नहीं हो रहे हैं, एक तरीके से अपनी सहभागिता नहीं दिखा रहे हैं और कोई इंटरेक्शन नहीं कर रहे हैं। और लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार जब तक बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया नहीं करते हैं तब तक उनका अधिगम जो होता है वो अर्थपूर्ण नहीं होगा। तो ये निगेटिव सेंस में था, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, पर्यावरण अध्ययन विषय के मुद्दों और सरोकारों के प्रति प्रतिक्रिया देने में, तो यहाँ पर आ, केवल प्रतिक्रिया नहीं देना है बल्कि इंटरेक्शन करना है, अंतःक्रिया करना है। प्रतिक्रिया देने का मतलब कि कोई घटना घटी, आपने उस पर सिर्फ अपना आ, आपका स्टैंड क्या है, आपकी प्रतिक्रिया क्या है, आपने दे दिया। तो इसमें आप इंटरेक्शन करेंगे या ना करेंगे ये कंफर्म नहीं हो रहा है, तो ये भी निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। क्योंकि प्रतिक्रिया देना वन वे कम्युनिकेशन भी हो सकता है और इंटरेक्शन करना यानी टू वे कम्युनिकेशन होता है। इंटरेक्शन टू वे कम्युनिकेशन का मतलब ये हो गया कि उसमें एक वक्ता होगा और एक श्रोता होगा। वक्ता कुछ बोलेगा जिसे श्रोता सुन रहा होगा, उसके बाद से श्रोता बोलेगा तो उसे वक्ता सुनेगा, यानी इसे इंटरेक्शन बोलते हैं, आपसी बातचीत इसे बोलते हैं। और प्रतिक्रिया देने में हो सकता है कि केवल वन वे कम्युनिकेशन हो, केवल एक ही व्यक्ति अपनी विचार को रख रहा होगा, ठीक है। तो ये निगेटिव था, एक ही विकल्प बचा। ऑप्शन नंबर तीन देखिए, सभी संसाधनों के द्वारा ज्ञान की रचना करने में। अब ज्ञान की रचना लेव वाइगोत्स्की और जीन पियाजे दोनों संरचनावाद के समर्थक हैं और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भी रचनावाद को ही समर्थन देती है कि बच्चे अपने ज्ञान की रचना स्वयं करते हैं। तो यहाँ तो ये पॉजिटिव हो गया। और साथ ही साथ सभी संसाधनों के द्वारा ज्ञान की रचना करना, सभी संसाधन कहने का मतलब कि संसाधन क्या है, जो बच्चे के परिवेश में चीज़ें होंगी वही तो संसाधन है, और परिवेश से जोड़ करके और बच्चे अपने ज्ञान की रचना स्वयं करना, यानी ईवीएस का ही ये महत्वपूर्ण पॉइंट है कि बच्चे को उसके परिवेश से जोड़ करके बताना है। और चूंकि बच्चा अपने ज्ञान की रचना स्वयं कर रहा है, इस वजह से ये सबसे ज़्यादा पॉजिटिव है और इस वजह से यही आपका सही उत्तर हो जाएगा।
दोस्तों, ये पेपर पूरा सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप CTET PREVIOUS YEAR के सभी शिफ्टों के पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन देखना चाहते हैं, साथ ही सीटेट के सभी सब्जेक्ट से pedagogy को डिटेल में पढ़ना और समझना चाहते हैं, तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।